Welcome to our channel दोस्तों। और देखिए, अगर आप Army gd की तैयारी कर रहे हो, चाहे कलर की तैयारी कर रहे हो या फिर आप ट्रेड्समैन की तैयारी कर रहे हो, तो ये वीडियो आप सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम आर्मी के डिफरेंट एग्जाम्स में आए हुए मैथ के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। और आपको पता है आर्मी के जो एग्ज़ाम का लेवल होता है वो हर साल सेम रहता है, तो यानी कि जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल सेम रिपीट होते हैं। कभी कभी तो क्वेश्चन जो है बिल्कुल सेम स्टेटमेंट रकम के साथ भी रिपीट हो जाते हैं। तो यहाँ पर हम वही क्वेश्चन करेंगे जो कि आपके आर्मी के एग्जाम्स में पहले पूछे गए हैं। उम्मीद करूँगा वीडियो आपको हेल्पफुल लगेगा, इसमें आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, ये क्वेश्चन आपके आर्मी के एग्जाम में आया था और इस टाइप के क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं कि इकाई का अंक बताइए। तो देखिए, संख्या 2137 की पावर 753 में इकाई का अंक ज्ञात करो। और तो देखिए, आपको सबसे पहले करना क्या होता है, मान लीजिए आपके पास कोई संख्याएं हैं 2 गुणा 3 गुणा 15, तो आप इसमें क्या करेंगे, 2 को 3 से गुणा करेंगे 6। और अगर आपको इकाई का अंक चाहिए तो आप हमेशा जो है लास्ट वाला इसका भी इकाई का अंक देखते हैं, इसको इससे गुणा करेंगे 6 पंजा 30, तो लास्ट का इकाई का अंक होता है हमारा 0। इस चीज़ को आप पहले ध्यान से समझना, ठीक है। मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि आपको कुछ भी नहीं आता, इसलिए मैं आपको बिल्कुल बेसिक से क्लियर करवाने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पर देखिए, इसमें हमारा इकाई का अंक चाहिए तो हमको इस आगे वाली 3 रकम से कोई भी मतलब नहीं है। हमको जो लास्ट का डिजिट है 7, हमको सबसे पहले इसी को पकड़ना है। इसकी पावर 753 का हमको इकाई का अंक निकालना है। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे, ओके। तो देखिए, आपको मैं बता दूं, 2, 3, 7 और 8, इन सब के अंदर क्या चलता है, इन सब के अंदर जो आपकी 4 की साइक्लिक चलेगी। यानी कि अगर किसी का भी इकाई का अंक 2 है और उसकी पावर चाहे x है, मान लीजिए उसकी पावर 100 है, x है, जितनी भी है, तो आप उसकी पावर को 4 से भाग करेंगे। किसी का इकाई का अंक लास्ट में 3 है, इसकी पावर जो होगी आप उसको 4 से भाग करेंगे। किसी का इकाई अंक 7 है, जैसे यहाँ पे है, उसकी पावर जितनी भी होगी आप उसको 4 से भाग करेंगे और जो शेषफल आएगा वो आप 7 की पावर को कर देंगे, वही आप 3 की पावर को करेंगे, जो शेषफल आएगा वही आप 2 की पावर को करेंगे। चीज़ इतनी क्लियर हो गई। तो देखिए, इसका इकाई का अंक कितना है, 7 है, जस्ट ए मिनट, और इसकी पावर है 753। तो इकाई का अंक हम यहाँ पे लिखेंगे 7, 7 की पावर है यहाँ पे कितनी, 753। तो आप इस 753 को क्या करोगे, 4 से भाग करोगे। तो मैंने यहाँ पे देखिए 753 को मैं यहाँ से 4 से भाग कर रहा हूँ, 4 एकम 4, यहाँ पे आ गया 3, यहाँ पे आ गया 5, चारों अट्ठे कितने होते हैं, 32 होते हैं, यहाँ पे आ गया 3 और यहाँ पर भी आ गया 3, ठीक है। फिर चारों अट्ठे कितने होते हैं, 32 होते हैं। तो यहाँ पे शेष हमारा कितना आया, शेष हमारा 1। तो इस 7 की पावर हमारा जो शेष होगा 1, वो 7 की पावर हो जाएगी। 7 की पावर 1 कितना होता है, 7 होता है। तो इसका इकाई अंक कितना हो गया यहाँ पे, 7 हो गया। उम्मीद करूंगा ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। थोड़ा समय इसलिए लिया है क्योंकि अगला क्वेश्चन भी आपको ऐसे ही करवाना है मैंने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा यहाँ पे हमारा, नेक्स्ट है 3 की पावर 61, 6 की पावर 43 और 7 की पावर 82 में इकाई का अंक कितना है। तो फिर से आपको पता होना चाहिए 2 3 7 8, इसके अंदर 4 की साइक्लिक चलती है। तो यहाँ पर देखिएगा, इसको मैं रफ कर रहा हूँ यहाँ से, 3 की पावर 61। अब 61 को हम क्या करेंगे, यहाँ पे 4 से हमको भाग करना है क्योंकि इसमें 4 की साइक्लिक चल रही है। तो देखिए 4 से भाग करेंगे ये 15 पे कट जाएगा, 15 चौके 60, ठीक है, और एक हमारा यहाँ पे शेष आ गया। तो यानी कि मैं बोल सकता हूँ कि जो 3 की पावर है वो उसका हमारा कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, गुणे 6। अब देखिए 6 और 5 और 1 ये ऐसे नंबर हैं, इनकी पावर कुछ भी हो आपका इकाई का अंक यही रहने वाला है, ठीक है। तो 6 5 1 में कुछ भी हो इकाई का अंक हमारा 1 ही रहेगा। तो 6 की पावर 43 से हमको मतलब नहीं है, इसका इकाई का अंक कितना रहेगा, 6 रहेगा, गुणा 7। तो 7 में भी कितने की साइक्लिक चलेगी, 4 की साइकिल चलेगी। तो देखिए 7 की पावर 82 को हम किससे भाग करेंगे, 4 से भाग करेंगे। तो 4 दूनी 8, ये 8 कैंसिल हो गया, इकाई का अंक कितना बच गया यहाँ पे, 2। तो 7 की पावर यहाँ पे हमारी कितनी आ जाएगी, 2। ये चीज़ क्लियर हो गई। अब देखिएगा 7 की पावर 2 को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, इसको हम लिख सकते हैं 49। तो यहाँ पे हम 49 लिख लेंगे, 7 का स्क्वायर। चीज़ क्लियर हो गई। अब देखिए 6 गुणा 3 कितना हो गया यहाँ पे, 18 हो गया। 18 गुणा 49, इकाई का अंक पूछा तो हम फिर से इनके इकाई के अंक को लेंगे, और 8 नहीं कितना हो गया, 72 हो गया। तो यानी कि जो 2 है वो हमारा क्या होगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी हमारा यहाँ पे बिल्कुल क्लियर होगा। उम्मीद है ये वाला क्वेश्चन भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है 60 तक की सभी विषम प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा। तो देखिए अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं आर्मी के एग्जाम के जो मैथ के सॉल्यूशन करवा रहा हूँ, तो उनको जाकर जरूर देख लेना। उसमें मैंने 2 वीडियो में लगातार बताया कि आपको इसको निकालने की आपकी ट्रिक क्या है, ठीक है। जैसे मैंने पिछली वीडियो में बताया था 7 के प्रथम 7 गुणजों का औसत क्या होता है, तो बिल्कुल सेम कॉन्सेप्ट में ये क्वेश्चन है। 3 के प्रथम 3 गुणजों का औसत क्या होता है, ठीक है। पहली 10 सम संख्याओं का औसत कितना होगा, पहली 20 सम संख्याओं का औसत कितना होगा। तो ये सारे क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ ट्रिक के साथ, उसको मैं यहाँ पे दोबारा रिपीट करूँगा। ये क्वेश्चन जो है उसी कॉन्सेप्ट पे है, ठीक है। तो सॉल्व करते हैं। अगर आपने पुरानी वीडियोस नहीं देखी तो प्लीज़ उनको जाकर ज़रूर देख लेना वीडियोज़ में, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा। तो देखिए 60 तक की सभी विषम प्राकृतिक संख्याएं, पहली संख्या कितनी होगी, 1 होगी विषम, दूसरी विषम होगी 3, तीसरी 5, चौथी 7, अगली 9, ऐसे करते करते 60 तक कौन सी होगी, 59 जो है वो विषम संख्या है। 60 सम संख्या जिसको हम यहाँ पे नहीं लिखेंगे।
ठीक है, तो 59 लास्ट है और पहली संख्या कितनी है यहाँ पे, 1 है। अब इनके औसत निकालने का मैंने आपको क्या तरीका बताया था कि अगर किसी सीरीज के बीच का अंतर समान हो, यहाँ पे अंतर कितने का है, 2 का है, यहाँ पे अंतर कितने का है, 2 का है, यहाँ पर भी 2 का है, ऐसे सब में 2 2 का अंतर है। कि किसी सीरीज के बीच में अगर अंतर समान है तो उसका औसत हम कैसे निकालते हैं, पहली संख्या और लास्ट की संख्या को हम जोड़ देते हैं। तो 59 और 1 कितना हो जाएगा, 60 हो जाएगा। और क्योंकि हमने दो संख्याएं जोड़ी है इसलिए हम इसको 2 से भाग भी कर देंगे, तो यहाँ से ये हमारा क्या आ जाएगा, इसका औसत आ जाएगा। ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल यहाँ पे सही आंसर होगा। चीज़ क्लियर हो गई होगी। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, रमेश के वेतन में 20% वृद्धि कर दी गई, बढ़े हुए वेतन को 20% कम करने पर रमेश को कितने प्रतिशत लाभ अथवा हानि हुआ। तो देखिए ये क्वेश्चन बिल्कुल ईजी है, सक्सेसिव रेट का क्वेश्चन है इसके अंदर, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे यहाँ पे देखिएगा। मान लीजिए हमारे पास कोई धनराशि है, वो कितनी है यहाँ पे, 100 है। अब 100 में हम पहले क्या कर दी, हमने 20% की वृद्धि कर दी, तो आप इसको 20 बढ़ाएंगे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 120 हो जाएगा। 100 का 20 कितना होता है, 20 होता है, और इसमें हम अगर हम 20 जोड़ देंगे तो वो कितना हो गया, 120 हो गया। चीज़ क्लियर हो गई यहाँ पे। अब देखिए नेक्स्ट है कि बढ़े हुए वेतन को, यानी कि जो 120 है उसमें फिर से 20% की कमी कर दी, तो अब स्टूडेंट क्या करते हैं, यहाँ पे फिर से इसका 20 रख देते हैं निकाल कर, और यहाँ पे फिर से 100 कर देते हैं। तो देखिए 120 का हमारा 20% कितना होगा, तो 120 का 20% होगा 24। ठीक है, आप ऐसे भी निकाल सकते हैं, 120 गुणा 20 अपॉन में 100, तो 24 ही आपका यहाँ पे आंसर आएगा। ठीक है बात यहाँ पे, तो 120 का 20% होगा 24। अब इसमें से हम 24 माइनस करेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे 20% कम किया है, तो 24 यहाँ पे माइनस करेंगे तो माइनस करने के बाद यहाँ पे कितना आएगा हमारा, 96 आएगा। यहाँ पर ये चीज़ क्लियर हो गई। आप देखिएगा पहले हमारे पास कितने रुपए की थी, 100 रुपये की, और अब फाइनली कितने की हो गई है, 96 की हो गई है। तो 4% की क्या हुई है यहाँ पे, हानि हुई है। ऑप्शन बी हमारा जो है ये बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और देखिए अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, हो सके तो वीडियो को लाइक एंड अपने दोस्तों को शेयर भी करें। नेक्स्ट है, यदि 300 व्यक्ति किसी कार्य को 16 दिन में समाप्त करें तो कितने व्यक्ति इस कार्य के 1/5 भाग को 15 दिन में समाप्त कर लेंगे। तो टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है। सबसे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, एक छोटा सा फॉर्मूला कि जो हमारा वर्क होता है, जो हमारा कार्य होता है, वो एफिशिएंसी इनटू टाइम के इक्वल होता है, यानी कि क्षमता गुणा समय is equal to कार्य।
इतनी चीज़ आपको क्लियर हो गई। अब यहाँ पे देखिएगा 300 व्यक्ति, तो एफिशिएंसी में हम क्या किसको पुट करेंगे, व्यक्ति को पुट करेंगे। 300 व्यक्ति किसी काम को 16 दिन में समाप्त करते हैं, तो 300 व्यक्ति हो गया और टाइम हमको दे रखा है 16 दिन का। इनको हम गुणा कर देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, टोटल काम आ जाएगा। तो टोटल काम कितना है हमारा, 4800 यूनिट जो है वो हमारा यहाँ पे इस टाइम काम आ गया, टोटल काम। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेटमेंट देखिएगा कि कितने व्यक्ति इस कार्य के 1/5 भाग को, कार्य हमारा कितना आया है, 4800 यूनिट आया है। तो इस 4800 का पहले आप 1/5 निकालिए, वो कितना होगा, 1/5। तो 1/5 कितना होगा यहाँ पे हमारा, 5 नहीं 45, 5 6 के 30, 960। ठीक है, तो 1/5 हमारा कार्य कितना हो गया, वो हो गया 960। तो देखिए वर्क is equal to कितना होता है, एफिशिएंसी इंटू टाइम के इक्वल होता है। हमारा वर्क अब कितना है, 960 है। ठीक है, और उसको कितने दिन में, 15 दिन में हमको समाप्त करना है। तो पूछा है हमसे कितने लोगों की आवश्यकता होगी, कितने एफिशिएंसी की आवश्यकता होगी। तो इस 15 को क्या कीजिएगा आप, इसको 960 को 15 से भाग कर दीजिए, हमारी एफिशिएंसी आ जाएगी यहाँ पे। तो देखिए 15 छक्के 90 और 15 चौके 60, तो एफिशिएंसी कितनी आ गई यहाँ पे, 64 आ गई। तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो ये भी आपका क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो गाइस आज के लिए इतना ही, उम्मीद करूंगा वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you.